नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar में बाढ़ के मामले में रेड जोन कहा, कहा जाने वाला जिला katihar अभी से ही बाढ़ से निपटने की तैयारी में है। जी हां, वहां के लोग मिलकर एक दूसरे की मदद से और आपसी, अ, जो है वो सहायता से नाव बनाने का कार्य कर रहे हैं। बाढ़ अभी आई नहीं है Bihar में, मानसून ने Bihar में दस्तक नहीं दी है, लेकिन लोगों के मन में इतना खौफ है बाढ़ को लेकर वहां पर कि अभी से ही बाढ़ से निपटने की तैयारी की जा रही है ताकि बाढ़ के समय लोगों को किसी बात की कोई परेशानी ना हो। जब कोई इमरजेंसी हो तो उस वक्त लोगों के द्वारा सोल्यूशन निकाला जा सके, यातायात ठप ना हो। इसको लेकर सभी ग्रामीण एक साथ मिलकर नाव का निर्माण कर रहे हैं। काफी मजबूती से नाव का निर्माण कराया जा रहा है। खुद से ग्रामीण लगे हुए हैं इस काम में ताकि बाढ़ के वक्त लोग परेशान ना हो और नाव के जरिए लोग एक जगह से दूसरी जगह आ जा सके। वीडियो के माध्यम से देखिए कि किस तरीके से इतनी कड़ी मेहनत और लगन से ग्रामीण एक साथ मिलकर एकजुट होकर नाव बनाने का काम कर रहे हैं। उनके तरफ से क्या कुछ बातें कही गई है बाढ़ को लेकर, Bihar सरकार को लेकर अपनी स्थिति किस तरीके से वो बयां कर रहे हैं, वो भी आपको सुनवाते हैं।
नाव तैयार कर रहे हैं क्योंकि हम लोग के यहाँ प्रत्येक साल बाढ़ आ जाती है और यहाँ सलाद ऐसा होता है कि जान बचाना मुश्किल हो जाता है, जिसके चलते अभी यदि नाव नहीं करेंगे ठीक, जिसमें लागत हम लोग का एक लाख डेढ़ लाख रुपया खर्च हो रहा है, जिसमें हम पब्लिक को सेवा कर सकेंगे हम। इसी दिनेश कर्मकार मिस्त्री हैं मैं।
क्या नाम है आपका? अच्छा, अ, कभी लाभ, अ, सरकार से कोई लाभ मिल पाता है इससे?
लाभ अभी तो नहीं मिला है, कभी कभी पहले ब्लॉक से मिलता था, हम्म, और अभी तो नहीं मिल रहा है।
जी।
अभी
हाँ, कितने रुपए की लागत लगती है तैयार करने में?
चाहे भाई एक लाख डेढ़ लाख जैसा दाम वैसे ही लगता है, दो लाख।
बाढ़ से पहले ही तैयारी करते हैं।
हाँ, बाढ़ से पहले तैयार नहीं करेंगे तो फ्लड के टाइम में हम कहाँ से लाएंगे, हम पब्लिक की सेवा हम कहाँ से कर सकेंगे उस टाइम में।
क्या नाम बोले?
दिनेश कर्मकार मैं मिस्त्री हूँ।
हमारा अहमदाबाद क्षेत्र बहुत ही बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। यहाँ जुलाई के लास्ट तक में जो है बाढ़ का पानी आ जाता है। इसके लिए जो है जनता बहुत ही परेशान है और इसके पूर्व तैयारी के लिए जो है अभी नाव की तैयारी की जा रही है। नाव का गठन किया जा रहा है, बनाया जा रहा है, जिससे आने वाले समय में जो बाढ़ विकराल रूप धारण करती है उससे जो है लोगों को परेशानी से बचने के लिए एकमात्र जीविका है नाव। आवागमन इसी नाव के द्वारा होता है और अभी जो मौसम है, मौसम जो है किसान के लिए बहुत ही दुखदायक है। जो हमारे क्षेत्र में अभी गर्मा का जो खेती किया जा रहा है, इससे कई दिन पहले जो हवा चला, आंधी आई, इससे जो है किसान को बहुत नुकसान हुआ और फिलहाल अभी जो है त्राही त्राही के स्थिति में है किसान इस एरिया।
दरअसल बाढ़ के मामले में रेड जोन कहे जाने वाले katihar अहमदाबाद प्रखंड में बाढ़ के दौरान किसी भी हालात में यातायात व्यवस्था ठप न हो, इसको लेकर अभी से ही लोग बाढ़ के दौरान यातायात व्यवस्था सुचारू ढंग से चालू रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण नाव की व्यवस्था को लेकर नाव निर्माण कार्य में जुट गए हैं। लोगों ने कहा है कि बाढ़ के दौरान सरकारी स्तर पर भी नाव उपलब्ध कराया जाता है, लेकिन इस इलाके में बड़ी संख्या में लोग बाढ़ से प्रभावित होने के कारण बाढ़ के पूर्व ही तैयारी को लेकर अभी से ही खुद या कुछ लोगों के जरिए समाज इकट्ठा होकर आर्थिक सहयोग से नाव का निर्माण कर रहे हैं। बाढ़ग्रस्त क्षेत्र अहमदाबाद प्रखंड के लोगों ने तेजी से हो रहे बाढ़ बढ़ते हुए जल स्तर से पूर्व इस नाव का निर्माण पर अपनी बातें भी रखी है। आर्थिक मदद से सारे ग्रामीण मिलकर एक साथ नाव का निर्माण कर रहे हैं। काफी मजबूती से इस नाव को बनाया जा रहा है ताकि बाढ़ आने पर किसी भी बात की कोई परेशानी ना हो, यातायात ठप ना हो, लोगों को समस्या का ज्यादा जो है वो सामना ना करना पड़ सके, इसीलिए अभी से ही नाव बनाया जा रहा है। लोगों ने अपनी बातें रखी हैं कि किस तरीके से उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, बातें हमने आपको सुनवाई है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही है। कई Updates के लिए हमारे साथ बने रहे news4nation में। नमस्कार।